खबर गोंडा जिले से है जहांपर गोंडा जिले में नमाब गंज, कट्रा, करनल गंज, परसपूर, तरप गंज, वजीर गंज, मनकापूर, मसक नहमा, गोंडा नगर, विबिन जगहों पर दिपावली को उपलक्ष में माल अच्मी, गणेश की मुर्थी रखी जाती है जुकल बाजे के साथ भारी संख्या में पुलिस बन जगा जगा निगरानी कर रही थी, सीवो सदर, किरपा शंकर कनोजिया, नगर कोतवा, लालोक राओ, कई चोकी इंज, कई थानों की फोस के साथ साथ, पीएस्टी जवान तैनात रहे बीच में जुलूस निकाल कर विसरजित के लिए ले जाए गया, जुलूस के साथ महिलाएं, बच्चे, नौजवान, साथ ही जैकारे के नारे लगाते हुए बीजे पर जूंगते, गाते बजाते हुए लोगों को परसाध हलवा वितरल भी किया गया देखने वालों की भील लगी रही वहीं, गुडु वर्मा बजरंग दल के अवद बदादिकारी ने मेडिया से बात करते हुए बताया कि कई सालों से दुर्गा पूजा गणेश लश्मी की मूर्ती रखी जाती है, सांती पुर्वक हम लोग गाजे बाजे के साथ विसरजन करने के लिए जाते हैं, महीं दूसरी और रमेश इंद गुप्ता ने बताया कि आयुद्या में भगवान राम के उस्तों में दीप पूजन कर गणेश लश्मी का मूर्ती रख कर हम अपने गूंडा जिले में विधिन अस्थानों पर लोग पूजा आचना करते हैं, इस लोग को पस्थान कर रहे हैं, कि कि रहा है कि प्रतिमा इस्थांबित की जाने काई लक्षमी जी और गड़ेश जी की क्या माननेता है जिकी भी रहती है, पूजा कि यह प्रतिमा यह पूजा पूजा तेपावली में होता है बगवान श्री राम का चौदा वर्ष बनवास के बार जब परभु राम आयुद्धा आपिस आते हैं उसी के देप लस्में तिवार मनाया जाता है किसे माननेता हैं इसमान लग्षमी की पुजा करने से धंक संपत्र जो भिद्धी होता है पूजेकाइब düşquiera ए प्रतिमा कितरी सालों से यह रखी जा रहे है यह कर प्रतिमा कर हें पैंतीस साल से से रखी जाता है मिए काली जी की लश्मी जी की घड़े जी की पुजा होती है इसका भी सर्चन कहां किया जाएगा? आयोद्याम